एक समय की बाठ है एक जंगल में एक जामुन का पेर था और उसके साथ ही एक बांस का पेर था एक देन जामुन की पेर ने कहा तुम हिलते जुलते क्यों हो मेरे तरा सीधी क्यों ने करे उठते तो बांस की पेर ने कुछ ने कहा फिर जामुन की पेर को गुस्ता आ गया तो जामुन की पेर ने कहा तुम मेरी बात का जवाद क्यों नहीं दे रहे तो बास की पेर ने कहा हमें हवा का आदर करना चाहिए है जा हवा जाती है वहां हमें जुखना चाहिए तो इसलिए मैं जुखता हूँ तो वहां से जाती हुई हवा ने उन दोनों की बात को देख लिया और जामुन के पेर को हिलाने की कोसिस की पर जामुन का पेर हिलाई नहीं फिर हवा वापिस चली गई फिर कुछ सप्या पाट के हवा ने दुबारा से कोसिस की पर जामुन का पेर दुबारा नहीं हिला फिर उसने उसकी जरों पर कोसिस की तो जामुन की पेर के जर कमजोर हो गए और जामुन का पेर उर गया तो बास की पेर ने मनी मन कहा इसनी मेरी बाट को सुना नहीं और बहुत गमंद किया इसलिए यह ला गया हमें इस कहानी से यह सिक्सा मिलती है कि हमें कभी भी घमत नहीं करना चाहिए